नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। एक तरफ कांग्रेस के अंदर गुटबाजी चल रही है और भारतीय जनता पार्टी के भीतर 2024 के चुनाव की तैयारी चल रही है। कांग्रेस जहां एक अध्यक्ष के लिए संघर्ष कर रहा है कि वहां पर किसी भी स्तर पर इस साल के अंत तक एक स्थायी अध्यक्ष नियुक्त हो जाए, तो दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी अगले लोकसभा चुनाव के लिए मंथन कार्यक्रम चला रही है। यही दोनों पार्टियों के बीच अंतर है और यही इस बात के लिए आधार तैयार करेगा कि 2024 में भी कांग्रेस के हाथ कुछ नहीं लगने वाला है। दरअसल भारतीय जनता पार्टी 2024 के लोकसभा चुनाव की तैयारी में लग गई है और इस तैयारी में इस बात पर भी चर्चा शुरू हो गया है कि आखिरकार 2024 का चुनाव का नेतृत्व कौन करेगा, प्रधानमंत्री का उम्मीदवार कौन होगा, कौन पीएम का फेस होगा और मोदी रहेंगे या फिर मोदी किसी और को अपना उत्तराधिकारी बनाएंगे। इस बात पर भी एक मंथन चल रहा है भारतीय जनता पार्टी के अंदर। लेकिन इस मंथन के बीच पहले चुनाव की तैयारी जो चल रही है 2024 की, उस पर चर्चा करते हैं, क्योंकि इस तैयारी से ही और इस तैयारी के बाद जो परिणाम आएंगे उससे ही ये तय होगा कि 2024 में भारतीय जनता पार्टी का प्रधानमंत्री का चेहरा कौन होने वाला है। और इसलिए अमित शाह ने पूरी योजना बनाई है और उस योजना को जेपी नड्डा के हवाले कर दिया है। मिशन 2024 के लिए जेपी नड्डा ने अब एक नई योजना बनाई है और उस योजना के तहत उन्होंने पूरे भारत का दौरा करने का एक प्लान तैयार किया है और ये इस प्लान में सबसे अहम भूमिका अमित शाह की रही है। उन्होंने 2024 के चुनाव के लिए पूरी योजना बनाई और उस प्लान पर इंप्लीमेंटेशन करने के लिए उस प्लान को जेपी नड्डा के हाथों में वो सारी योजना का ड्राफ्ट को सौंप दिया है और इसी महीने के अंत में इस पर पूरा डिसीजन आ जाएगा और दिसंबर से जेपी नड्डा पूरे भारत का दौरा करने वाले हैं। वो 120 दिन तक अलग-अलग राज्यों का दौरा करेंगे, जिसको प्रवास कहा गया है। भारतीय जनता पार्टी ने जो ये योजना बनाई है उसमें भाजपा के अध्यक्ष जेपी नड्डा अलग-अलग राज्यों का दौरा करेंगे और 120 दिनों तक वो सारे राज्यों में जाकर अलग-अलग स्तर पर चुनावी रणनीति बनाएंगे।
इसके लिए उन्होंने जो पूरी योजना बनाई है उसमें Uttarakhand से अपनी यात्रा शुरू करने की योजना है। पहले वो Uttarakhand जाएंगे और वहां से फिर अलग-अलग राज्यों में जाकर भारतीय जनता पार्टी की स्थिति को मजबूत करने के लिए पूरी योजना पर काम करेंगे। इस यात्रा के दौरान, इस दौरे के दौरान ये माना जा रहा है कि वो भारतीय जनता पार्टी के दूसरे नेताओं से मुलाकात तो करेंगे, लेकिन उसके साथ-साथ दूसरे स्तर पर जो उनके एलाई हैं, जो सहयोगी पार्टियां हैं, उनके साथ भी उनकी मुलाकात होगी, बातचीत होगी और 2024 के चुनाव की पूरी तैयारी को लेकर एक बृहद चर्चा की जाएगी, जिसमें 120 दिनों के अंदर ये तय करना है कि आखिरकार 2024 के लिए भाजपा का चुनावी एजेंडा क्या-क्या हो सकता है। भाजपा ने इसके लिए दो तरह की स्थितियां देखी है और पहले स्तर पर जेपी नड्डा जो दौरा करने वाले हैं उसमें उन्होंने बड़े राज्यों के लिए 3 दिन का समय निर्धारित किया है, जबकि छोटे राज्य जो हैं वहां पर वो 2 दिन बिताएंगे। हालांकि ये समय जो है वो थोड़ा आगे पीछे हो सकता है और हो सकता है कि कुछ राज्यों में उन्हें 3 दिन के बदले 4 दिन का समय देना पड़े, क्योंकि इस दौरे में जो वो करने जा रहे हैं वो बड़ा काम है और उस बड़े काम को अंजाम देने के लिए समय ज़्यादा भी लग सकता है। और ये पूरी जो उनके, उनका दौरा होगा 120 दिन का, उसका समय भी ज़्यादा बढ़ाया जा सकता है, क्योंकि ये निर्भर करता है कि वो जिस जिस राज्यों में जाएंगे वहां वो कितना समय देते हैं। तो जब वो दौरा शुरू करेंगे तो उस दौरे में वो सबसे पहले वहां पर जो जिस क्षेत्र में जाएंगे, जिस राज्य में जाएंगे, वहां उस राज्य के एमएलए और एमपी के साथ वो मुलाकात करेंगे, उनसे चर्चा करेंगे कि अपने अपने क्षेत्रों में वो भारतीय जनता पार्टी के एजेंडे को कैसे लागू कर सकते हैं। एमपी और एमएलए जो अभी वर्तमान में हैं उनके साथ मुलाकात के अलावा वो कुछ ऐसे नेताओं के साथ भी मुलाकात करेंगे जिन्हें आगे उम्मीदवार बनाया जा सकता है और जो इस दौड़ में शामिल रहे हैं, जिन्होंने चुनाव में हार का सामना किया है और आगे भी उनके लिए रास्ता तैयार हो गया है। तो उन लोगों के अलावा वो वरिष्ठ नेताओं के साथ मुलाकात करेंगे और स्टेट लीडरशिप के साथ भी इस बात की चर्चा करेंगे और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भी वो उन नेताओं के साथ मुलाकात करके जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भाजपा को मजबूती प्रदान करने के लिए रणनीति बनाई गई है उसके इम्प्लीमेंटेशन पर चर्चा करेंगे। ये बड़े नेताओं और बड़े जो विधायक और एमपी के साथ मुलाकात के अलावा जेपी नड्डा की योजना में सबसे छोटे स्तर पर जो भारतीय जनता पार्टी अपनी पहुंच बनाना चाहती है, वहां पर भी अपनी पहुंच बनानी है। इसके लिए वो मंडल और बूथ लेवल के कार्यकर्ताओं से भी मुलाकात करेंगे। हालांकि हर राज्यों में वो बूथ लेवल के कार्यकर्ताओं से मुलाकात नहीं कर सकते और इसीलिए बूथ हेड जो होंगे उनके साथ वो वर्चुअल मीटिंग करेंगे और वर्चुअल मीटिंग के आधार पर वो सारे बूथ लेवल हेड के साथ एक साथ इंटरैक्ट हो सकते हैं, उन्हें आगे की रणनीति बता सकते हैं। और बूथ लेवल पर जो भारतीय जनता पार्टी के स्तर पर देखा जाए तो सबसे निचली इकाई है कार्यकर्ताओं को जोड़ने के लिए, उस लेवल तक उनकी योजना है जाने की और आगे के लिए आधार बनाने की। अब स्टेट में जाकर उन योजनाओं पर चर्चा करने के साथ-साथ भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष जेपी नड्डा का दूसरी जो योजना है वो है भारतीय जनता पार्टी के शासित स्टेट और वो स्टेट जहां पर भारतीय जनता पार्टी का सरकार नहीं है, उन दोनों को अलग-अलग किया गया है और उन दोनों को अलग-अलग करके अलग-अलग योजना दोनों जगह पर बनाई गई है। जो भाजपा शासित प्रदेश हैं वहां पर मुख्यमंत्री को जेपी नड्डा के सामने प्रेजेंटेशन देना है और मुख्यमंत्री के अलावा जो भाजपा के दूसरे मंत्री हैं वो भी साथ में रहेंगे और राज्य सरकार जो काम कर रही है उसके सारे ब्यौरा जेपी नड्डा के सामने रखेंगे कि इन प्रोग्राम्स, इन योजनाओं का क्या फायदा मिल रहा है। और इसके साथ-साथ राज्य सरकार को यह भी जिम्मेदारी दी गई है, जो केंद्र की योजना है, यानी जो केंद्र सरकार योजनाएं बना रही है उसका इंप्लीमेंटेशन राज्य सरकार से करवा रही है, उन योजनाओं पर किस तरह से राज्य सरकार काम कर रही है और उन कामों का क्या परिणाम, क्या फीडबैक निकल रहा है। तो जो भाजपा शासित प्रदेश हैं उनके लिए एक अलग योजना है और गैर भाजपा शासित प्रदेशों के लिए वहां के कार्यकर्ताओं, नेताओं, विधायकों, बूथ लेवल के जो कार्यकर्ता हैं उनको सबको एक दिशा देने का काम इनके द्वारा किया जाएगा। तो दो स्तर पर राज्यों का दौरा करने के लिए प्रोग्राम बनाया गया है और इसके अलावा जो भारतीय जनता पार्टी की सहयोगी पार्टियां हैं उन लोगों से भी चर्चा की जाएगी, क्योंकि मिशन 2024 के लिए ये जरूरी है कि कुछ राज्यों में जो गठबंधन की पार्टियां हैं उसमें फेरबदल किया जाए और धीरे-धीरे ऐसा हो भी रहा है, क्योंकि एनडीए से कुछ दल बाहर हो रहे हैं तो कुछ एनडीए के अंदर आ रहे हैं। पिछले कुछ दिनों में एनडीए के कुछ दलों ने भारतीय जनता पार्टी का सहयोग स्वीकार किया है तो कुछ दलों ने एनडीए से बाहर जाने का रास्ता देखा है। जैसे हाल फिलहाल में अकाली दल दल ने भारतीय जनता पार्टी से नाता तोड़ लिया, एनडीए से अलग हो गई। दूसरी तरफ जो बिहार विधानसभा का चुनाव हुआ है उसमें कुछ पार्टियों ने भारतीय जनता पार्टी के साथ आना स्वीकार किया तो कुछ उससे बाहर हो गए। उसमें भारतीय जनता पार्टी के साथ अब आगे चिराग पासवान रहेंगे, यानी लोजपा एनडीए में रहेगी या नहीं, इस पर भी फैसला होगा। और उसके साथ साथ जो वीआईपी है या हम हैं, उन पार्टियों के साथ एनडीए में आगे कैसे बढ़ा जाए और लोकसभा चुनाव के दौरान उनके सहयोग से अगर उनका सहयोग लिया जाएगा तो उनको कितनी सीटें दी जाएगी, इस पर भी चर्चा की जानी है। तो इसके लिए जो भाजपा की सहयोगी पार्टियां हैं जो एनडीए में शामिल है, उन दलों के नेताओं के साथ भी जेपी नड्डा मुलाकात करेंगे और एक पूरी योजना बनाएंगे अगले तीन साल की, ताकि 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले ये सारी स्थितियां स्पष्ट हो जाए। इनके अलावा जेपी नड्डा को अमित शाह ने एक और लिस्ट सौंपी है। उस लिस्ट में 115 लोकसभा सीटों का नाम दिया गया है, जिसमें पिछले चुनाव के दौरान भारतीय जनता पार्टी का परफॉर्मेंस थोड़ा कमजोर रहा था। उन 115 सीटों पर ज़्यादा ध्यान देना है जेपी नड्डा को और वहां के लिए अलग तरह की योजना बनाई जा रही है ताकि उन 115 सीटों पर जो भारतीय जनता पार्टी का परफॉर्मेंस कमजोर रहा था उसको फिर से मजबूत किया जा सके और उन सीटों पर अब इस बार जो 2024 का चुनाव होगा उसमें जीत का आधार बनाया जा सके। इन सारी योजनाओं के बाद एक सबसे बड़ी योजना जो है वो आगे आने वाले सालों में विधानसभा चुनाव को लेकर है, क्योंकि अगले साल से लेकर यानी 2021, 22, 23 और फिर आगे 24 में हर साल कुछ राज्यों में चुनाव होने हैं और उन चुनाव वाले राज्यों पर विशेष ध्यान दिया जाना जरूरी है, क्योंकि उसमें से कई राज्य ऐसे हैं जहां पर भारतीय जनता पार्टी अपना परफॉर्मेंस सुधार रही है, जहां उसकी भूमिका बढ़ रही है, उनके आधार बढ़ रहे हैं। अगले साल जैसे चार राज्यों में चुनाव होने हैं, जिसमें पश्चिम बंगाल, केरल, तमिलनाडु और असम है। असम में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, जबकि केरल और पश्चिम बंगाल दोनों जगहों पर भारतीय जनता पार्टी की स्थिति पहले से मजबूत हो रही है। तमिलनाडु में भाजपा बीच-बीच की स्थिति में रही है और वहां पर एआईडीएमके के साथ सहयोग करके उन दोनों के साथ जो गठबंधन होता है उसी के आधार पर आगे की रणनीति तय होती है। लेकिन भाजपा की स्थिति वहां पर बहुत कमजोर नहीं है। केरल में बहुत कमजोर थी, लेकिन इस बीच केरल में भी भारतीय जनता पार्टी की उपस्थिति बढ़ी है और जो लोकल बॉडी चुनाव हो रहा है उसमें भारतीय जनता पार्टी की स्थिति पहले से ज़्यादा मजबूत होती दिखाई पड़ रही है। इसलिए वहां भी अब 2024 के चुनाव के लिए नई रणनीति बनाई जा रही है।
2024 के चुनाव के अलावा जो अगले साल विधानसभा चुनाव केरल में और उसके साथ साथ पश्चिम बंगाल में होने हैं, उन दोनों राज्यों के लिए अलग-अलग जिम्मेदारी तय की जाएगी। और उसके बाद जो 2022 में चुनाव होंगे, 2023 में चुनाव होंगे अलग-अलग राज्यों में, उनके लिए भी अलग तरह की रणनीति तैयार की जाएगी। ये जो पूरा खाका तैयार किया गया है ये तय करेगा कि आगे 2024 में भारतीय जनता पार्टी का पीएम का चेहरा कौन होने वाला है, क्योंकि अमित शाह ने जो ये पूरी योजना बनाई है उसके केंद्र में तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही हैं, लेकिन ये भी तय किया गया है कि अगर 2023 तक ये तय नहीं होता है कि भारतीय जनता पार्टी इस बार पिछले से ज़्यादा सीटें लाएगी और पिछली बार से ज़्यादा बड़ी सीट लेकर आएगी, जी बड़ी जीत ले होगी भारतीय जनता पार्टी की, तब तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाँ नहीं करने वाले हैं, क्योंकि वो चाहते हैं कि जिस तरह से दो टर्म में उन्होंने बड़ी जीत हासिल की, पहले से ज़्यादा दूसरी बार उनको बहुमत मिले, लोगों का प्यार मिला और लोग उनके साथ खड़े दिखाई पड़े, वैसी स्थिति 2024 में भी हो, तभी वो प्रधानमंत्री का चेहरा बनेंगे। अगर ऐसी स्थिति नहीं होती है और ये लगता है कि भारतीय जनता पार्टी का परफॉर्मेंस थोड़ा कमज़ोर हो सकता है, तो वैसी स्थिति में पीएम मोदी अगले चुनाव में भारतीय जनता पार्टी का चेहरा नहीं होंगे, बल्कि किसी और के नेतृत्व में चुनाव कराया जाएगा और उसके लिए कुछ लोगों का नाम सामने आ रहा है, लेकिन अभी वो अंतिम स्तर पर उसके नाम पर चर्चा नहीं हो रही है, क्योंकि वो चर्चा एक साल के बाद होगी जब जेपी नड्डा पूरे देश का दौरा करेंगे, उसके बाद नई स्ट्रेटजी बनेगी और स्टेट लेवल के अलग-अलग स्टेट में जो अगले साल चुनाव 4 स्टेट में होने वाले हैं, उसके बाद 7 स्टेट में चुनाव 2022 में होंगे और 9 स्टेट में 2023 में चुनाव होंगे। तो ये सारे चुनाव के बाद ही इस पर चर्चा की जाएगी और उनके उत्तराधिकारी की घोषणा की जा सकती है। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।